Hello students, today we will discuss long question answers of the chapter, the desert. Desert, आप लोग उसको जैसे पता ही होगा, किसे कहते हैं? मरुस्थल को. मरुस्थल कह सकते हो, इसको हम रेगी स्थान भी कहते हैं, जो रेती रेत होता है. जैसे अभी पिक्चर में देखेंगे, रेती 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 जहां पर होता है, बहुत जादा रेती होता है, पेड कम होते हैं, उस स्थान को हम कहते हैं, जैसे इस पिक्चर में दिखा रखा है, जैसे देखो बहुत दूर दूर तक रेती हैं, और यह गोल्डन कलर का होता है, तो होता है यह मुरुस्तल कैसा होता है इसके ऊपर एक पैराग्राफ लिखो और बहुत मतलब जोर से पढ़ो टू यूर क्लासमेट्स अपने क्लासमेट्स के साथ यह क्योस्टिन आपका आजाएगा फाइव मार्क्स का क्योस्टिन बनेगा तो डेजर्ट जैसे आपने पिक्चर आप यहां पेर पैड भुधिन दिख रहा है जहां पीड पूधिन नियुस्टिन ओगए तो क्या होगा वह बहुत ज्यादा क्या होगा गरम और सेंटी यानि कि यहां पर इस जगहा पर, प्लेस का मतलब जग है, तो इस जगहा पर पहुत ज़्यादा रेद होता है, यह गरम होता है, कौन? डेजर्ट, बट इट कैन भी वेरी कोल्ड ओल्सो, लेकिन कई बार क्या है, डेजर्ट में ठंड भी होती है, सुनाओगा रात को यहां पर पहुत ठंड हो जाती है, it can even be covered with snow, कई बार जो रेगी स्थान होता है, उसमें बरफ भी पढ़ती है, मतलब रेर होता है, रेर का मतलब बहुत ज़्यादा दूरलग होता है, मतलब अमतर पर नहीं होता है, लेकिन कभी कबार हो जाता है, कि रेगी स्थान में बरफ पढ़ सकती है, रेगी स्थान में ऐसा नहीं है, रेत ही रेत होगा, कहीं पर पहाड भी आ जाते हैं, तो वहाँ हलकी फुलकी snow भी पढ़ जाती है, there is either no rainfall or very little rainfall in a desert, रेगी स्थान में या तो बारिश होती ही नहीं है, rainfall मतलब वर्षा, या तो वर्षा होती ही नहीं है, या होती है तो बहु सूखा होता है, waterless, पानी नहीं होता है, यहाँ पानी की कमी होती है, and shelterless place, यानि कि यहाँ पर हम आश्रे नहीं ले सकते, shelter का मतलब जैसे हम पेड के नीचे बैठ जाते हैं, ऐसे पेड के नीचे ठंडे के लिए बैठ जाते हैं, तो यह यहाँ पर नहीं होगा, आप रेगी और कहीं कहीं अगर इस रेगिस्तान में कहीं पेड आजाए, तो बैठ के वहाँ मज़ा भी बहुत आता है, variety of people, यहाँ पे बहुत सारे लोग रहते हैं, animals, बहुत सारे animals भी होते हैं, and plant can be seen in a desert, और अलग-अलग परकार के पेड भी desert में देखे जाता है, ऐसा नहीं है कि व वहाँ लोग भी होते हैं, वहाँ बहुत सारे जानवर भी होते हैं, और वहाँ पेड बोधे भी होते हैं, रेगिस्तान में मरुस्तल में दूसरी तरह के पेड होते हैं, whenever there is rainfall, और जब कभी अगर वहाँ पे बारिस आ जाए रेगिस्तान में, in a desert, यानके मरुस्तल में flowers bloom, फूल भी खिलते हैं वहाँ पर, bloom का मतलब खिलना, फूल भी खिलते हैं, and the sight is very charming, और वो जो दरिश्य होता है, बहुत जादा मन मोहक होता है, charming का मतलब होता है, मन मोहक, जो मन को महले या हमें बहुत अच्छा लगे, in a hot desert, और जो गरम रेगिस्तान होते हैं, camel is the most useful animal, वहा ज्यादा लाबकारी एक पसू होता है, it is called the ship of the desert, और उट को हम क्या कहते हैं, रेगिस्तान का जहाज के इसको कहते हैं, उट को, तो ये आपके desert के उपर paragraph था, second important question क्या बनता है, एक camel can do without water for days together, एक उट जो है, कई दिन तक भुजार देता है, बिना पानी के, without water, बिना पान पानी के, four days together, कई दिन रह जाता है, पानी नहीं पीता हो, what is the reason given in the text, क्या कारण बताया है, देख, पानी तो हमें रोज चीए, जैसे हम अगर एक दिन पानी रापे, और स्याम तक हमें चकर आने को सुरो हो जाएंगे, लेकिन, camel एक तो रेगिस्तान में रहता है, बहुत ग चाहे जानवर है, चाहे कीडी है, चाहे आदमी है, सब को पानी चाहिए होता है, in order to survive, जिन्दा रहने के लिए, survive का मतलब, जिन्दा रहने के लिए, the camel, उट जो होता है, popularly known as the sheep of the desert, यह भी हमें पढ़ा था, इसे हम क्या कहते हैं, उट को, sheep of the desert, यानि कि देखिस्तान का चाहाच, can drink a lot of water at one time, यह जो है, उट, एक बार में बहुत ज़्यादा, यह लोट ओफ का मतलब, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा पानी पी लेता है, एक बार में ही, मतलब इसको पानी मिल जाए तो बहुत पानी पी लेगा है, यह sweat very little, अब sweat का मतलब पसीना, उसे नहीं आता है, जैसे गर्मी होता है, पसीना आता है, पसीना आयेगा तो हमें प्यास लगेगी, तो इसको पसीना नहीं आता है, it can stand high body temperature और यह जो है, बहुत ज़्यादा गर्मी में भी रह जाता है, इसके सरीर का तापमान बहुत ज़्यादा हो जाए, तो उसे शेहन कर सकत तो हमें पसीना आना शुरू हो जाता है ताकि हमारा स्रीर के तापमान जो है शंतोलेद रहे लेकिन इसको पसीना नहीं आता है तो यह टेंपरेचर को सेहन कर लेता है बोडी टेंपरेचर को लेकिन यह बहुत बहुत त्पीड से चलता है रेकिस्तान में पहुत तापमाने जयाते हैं तो तो हम वह पने शुरुत सामNa ध कुलेद हैं that is why a camel can do without waterfall days together क्योंकि इसको sweat नहीं आता है इसे पसीना नहीं आता है इसलिए ये कई दिन तक बिना पानी पिए रेगिस्तान में रह सकता है इसलिए इसको ship of the desert कहा जाता है वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक जरूर करना कमेंट करके जरूर बतना आपको वीडियो कैसे लगे पने दोस्तों की शाषियर करना चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब करना वीडियो देखने के लिए धन्यवाद झाल